जय हिंद दोस्तों, मैं Vikash Bhardwaj एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग एएसआई रूल 72 का जो एग्ज़ाम हुआ है 5 फरवरी को, उसके क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन पेपर आने के बाद एक सरसरी निगाह से देखने के बाद मैंने यह निष्कर्ष निकाला कि इस पेपर में गलती की संभावना नगण्य थी। जितने लोग गलती ज़्यादा किए हैं वही लोग इस कंपटीशन से बाहर हुए हैं। तो किस प्रकार से इस तरह के सवाल आने पर हम कैसे देखें और कैसे उन्हें करें और उनके उत्तर देने के पहले किन-किन चीज़ों पर विचार कर लें, आज के इस वीडियो का उद्देश्य यही है। क्योंकि मेरा ये मानना है कि जो भी लोग इस कंपटीशन से बाहर हुए हैं, चाहे जिनकी तैयारी बहुत अच्छी थी या अच्छी नहीं थी, उसका बस एक ही रीज़न मेरे लिए सामने आता है। वह रीज़न है सवाल और ऑप्शन को ठीक ढंग से समझ ना पाना। दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि आपने सवाल को सही ढंग से पढ़ा नहीं और सवाल को सही ढंग से समझा नहीं, ऑप्शन को सही ढंग से एनालाइज नहीं किया, ये सबसे बड़ा रीज़न है आपके असफल होने का। अगर आप इस रीज़न को समझ जाते हैं तो आगे आगामी जो भी एग्ज़ाम में आप बैठेंगे उसमें आपके सफल होने की संभावना बिल्कुल 100% होगी। अब मैं आपके बिना पर बैठ करके इस सवालों को कैसे हल करूँगा, उन चीज़ों को आप देखते जाइए। जहाँ पर जो चीज़ें मुझे नहीं पता है, मैंने उसे देखा भी नहीं है, मैं आपको इस वीडियो में कन्फ्यूशन के साथ बताऊंगा कि ये सवाल मैंने नहीं पढ़ाया है और इस सवाल को हल करने में मुझे भी दिक्कत हो रही है, मैं उसे छोड़ दूंगा। क्योंकि इस क्वेश्चन पेपर में 20 सवाल ऐसे हैं जिसे कि आप छोड़ सकते हैं। ये पहले भी मैंने बताया है कि ये रूल 72 ASI में यह ऑप्शन है। तो मैं उन 20 सवालों को कैसे आइडेंटिफाई करता हूँ, उन चीज़ों को आप देखिए। साथ ही साथ सवाल को मैं कैसे पढ़ता हूँ, उत्तर को कैसे पढ़ता हूँ, ऑप्शन को कैसे एनालाइज करता हूँ, इन चीज़ों को भी आप देखिए और इस चीज़ को अपने अंदर आत्मसात करने की कोशिश करिए ताकि आप आने वाले एग्ज़ाम को आसानी से पास कर पाएँ। तो चलिए एक एक करके क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। और क्वेश्चन बिल्कुल ही आसान थे। मैंने सरसरी निगाह से देखा, क्वेश्चन में बिल्कुल दम नहीं है। कुछ लोगों ने मुझे कमेंट करके, फ़ोन करके भी बताया कि सर आपने जो लेवल पढ़ाया उससे एक भी सवाल नहीं आए। तो अभी जैसे ही मैं सवाल को हल करूँगा तो आपको वो पता चल जाएगा कि कितने सवाल मैंने पढ़ाए हैं, कितने सवाल नहीं पढ़ाए हैं। क्योंकि मेरा ये मानना है कि जीवन में अगर आप ईमानदारी से मेहनत करते हैं तो कभी भी आप दूसरे के ऊपर ब्लेम नहीं लगाएंगे। इस कारण से अपनी ईमानदारी को और बढ़ाइए, क्योंकि मैंने ईमानदारी पूर्वक जो चीज़ें आपको तैयार करवाई हैं, सवाल उन्हीं चीज़ों के बीच से है, ये मेरा दावा है। और जो सवाल मैंने नहीं पढ़ाए हैं वो मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा कि ये सवाल मैंने नहीं पढ़ाए हैं। डायरेक्टली मेरा कोई मानना नहीं है कि सारे सवाल मेरे ही पढ़ाए आ जाएं, ये होता भी नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने जो वीडियोस बनाए हैं, जो थ्योरेटिकल वीडियोस हैं, वहाँ से सारे सवाल आए हैं। जिन लोगों ने उस वीडियोस को अच्छे से सुना है, नोट्स बनाया है, वहाँ से सवाल टकराए। तो चलते हैं, पहले जो पार्ट ए था, पार्ट ए में राजभाषा के बारे में बताया गया था। राजभाषा के दस सवाल जो बिल्कुल ही आसान थे। सबसे पहला, Official language rule 1976 is not applicable upon which state. इस सवाल को पढ़ने के बाद आपको ऑप्शन भी देखने की आवश्यकता नहीं है, तुरंत आपके दिमाग में तमिलनाडु आना चाहिए। लेकिन फिर भी मैं ऑप्शन देख लेता हूं, तो ऑप्शन है आपको पहला ही तमिलनाडु है, दूसरा सिक्किम है, तीसरा आंध्र प्रदेश है, चौथा मणिपुर है। तो इसका सही उत्तर क्या है दोस्तों? तमिलनाडु जो है वो सही उत्तर है। देखिएगा, मुझे ये पता था कि तमिलनाडु इसका उत्तर होगा और मुझे ऑप्शन नंबर ए में ही तमिलनाडु मिल गया, तो मेरा क्या होता, मैं यहीं पर इसको तमिलनाडु बोल के निकल जाता। लेकिन मैंने फिर से पूरे ऑप्शन को पढ़ा, तो इसी प्रकार से आप भी पूरे ऑप्शन को ज़रूर पढ़िएगा आगे से। दूसरी बात, केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए प्राथमिक हिंदी कोर्स निम्न में से कौन सा है? तो प्राथमिक हिंदी कोर्स, मैंने आपको बहुत बार ये सीक्वेंस बताया है कि हिंदी की जो पाठ्यक्रम है उसमें चार हैं, वो है प्रबोध, फिर आता है प्रवीण, फिर आता है प्रज्ञा और उसके बाद आता है पारंगत। तो इसको अगर आप ये सीरीज सिर्फ याद होता तो आप आसानी से इसका उत्तर जो है प्रबोध कर पाते। तो अब इसमें देख लेते हैं ऑप्शन में प्रज्ञा है, प्रवीण है, प्रबोध है और प्रतिज्ञा है। तो प्रतिज्ञा तो सबसे पहले छांट दीजिए कि प्रतिज्ञा कोई कोर्स है ही नहीं, और इसका उत्तर जो है वो हो जाएगा प्रबोध। आइए चलते हैं तीसरे सवाल पर। जनवरी दस is declared as World Hindi Day starting from which year. इस सवाल को मैंने नहीं पढ़ाया है, मैंने बस इतना ही बताया है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, दस जनवरी को। तो यहाँ पर जो उत्तर दिया है उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार छः, दो हज़ार पंद्रह। तो मुझे जैसे ये क्वेश्चन नहीं पता है तो मैं इसे आसानी से छोड़ देता, लेकिन करेक्ट उत्तर देखते हैं। मैं इसको छोड़ देता हूँ क्योंकि बीस सवाल छोड़ सकते हैं, तो इसको छोड़ने के बाद भी अस्सी नंबर में अस्सी आएंगे, कोई इसमें दो राय नहीं है। और सवालों को अगर आपको नहीं आता है तो उसको ईगो नहीं लेना है, कोई देख नहीं रहा है कि आपने कौन से सवालों को हल करके अस्सी नंबर लाए हैं। तो यहाँ पर मैं इसे छोड़ देता हूँ, लेकिन फिर भी इसका करेक्ट उत्तर देख लेते हैं, वो है दो हज़ार छः। तो ये सवाल मैंने नहीं पढ़ाया था, इसको मैं आगे के वीडियोज़ में कवर कर लूँगा डीपली। अब आगे चलते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश है? तो जो मेरा पहला Official Language का जो तीन से लेकर चार ही वीडियो है उसको अगर आप देख लेते हैं तो इसमें से नाइन्टी परसेंट सवाल आपके उसमें है। और ऑप्शन है तीन सौ तैंतालीस। तो सबसे पहले हिंदी के लिए जो है अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक शुरू होता है। तो इसमें तीन सौ तैंतालीस है, सैंतालीस है, इक्यावन है और पचपन है। तो सबसे पहले ये ध्यान रखिए कि तीन सौ पचपन होगा नहीं, क्योंकि अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन तक ही किसके, हिंदी के, राजभाषा हिंदी के बारे में वर्णन किया गया है। तो अब आपके पास तीन ऑप्शन बचे और इसी तीन ऑप्शन में से आपके उत्तर है। तो इसका सीधा सीधा उत्तर जो है वो है थ्री फिफ्टी वन आर्टिकल, जो कि वीडियो में मैंने बता रखा है। आइए आगे दिया है who is the present deputy chairman of Central Hindi Committee. तो सेंट्रल हिंदी कमेटी के चेयरमैन तो होते हैं हमारे पीएम महोदय, लेकिन जो डिप्टी चेयरमैन होते हैं वो होते हैं होम मिनिस्टर। तो यहाँ पर होम मिनिस्टर का जिक्र नहीं किया गया, यहाँ होम मिनिस्टर का नाम दे दिया गया है, इसलिए लोग कंफ्यूज हो गए। तो यहाँ पर श्री नरेंद्र मोदी, श्री अमित शाह, श्री जगदीप धनखड़ और श्रीमती द्रौपदी मुर्मू का नाम दिया गया है। तो हमारे होम मिनिस्टर अभी कौन है? अमित शाह। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा श्री अमित शाह। आगे देखिए क्या है, देवनागरी लिपि के भारतीय मानक किस संस्थान द्वारा जारी किए गए हैं? मतलब which organisation release the Indian standard of Devanagari script. Option पढ़ते हैं, Central Translation Bureau, Central Hindi Directorate, Vishwa Hindi Sachivalaya और ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। तो भारतीय मानक ब्यूरो, मैंने आपको वीडियोस में बता भी रखा है कि जो देवनागरी लिपि है वो भारतीय मानक ब्यूरो है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। जो पहला वीडियो जो हमने बनाया है राजभाषा पर, उस वीडियो को आप सुनेंगे तो ये आपको चीज़ें वहाँ पर दिख जाएंगी। चलते हैं आगे। निम्न में से केवल ख क्षेत्र के राज्यों और केंद्रशासित क्षेत्रों वाले नाम वाले विकल्प का चुनाव करें। तो हिंदी भाषा के लिए तीन क्षेत्र हैं, क, ख और ग। इसके लिए जो है हमने एक ट्रिक भी दिया हुआ है, उस ट्रिक को आप दोबारा उस वीडियो को जाके देखिएगा। जैसे कि क्षेत्र क के लिए हमने ये बोला रजऊ के ब्याह में वो छत्तीस हज़ार दे ले, इस प्रकार के ट्रिक को मैंने वहाँ पर दिया है। तो आप फिर से अगर उसे सुनेंगे तो बहुत आसानी से इसमें ऑप्शन अगर देख लेते हैं पहले तो झारखंड, महाराष्ट्र और गोवा, फिर है गुजरात, महाराष्ट्र और चंडीगढ़, नागालैंड, पंजाब, दमन एवं दीव। तो जैसे ही नागालैंड आ गया वैसे ही आपको इसको सी क्षेत्र में दे देना है, ये ऑप्शन हट जाता है। इसके बाद है राजस्थान, पंजाब और हरियाणा। तो रजऊ के बियाह में वो छत्तीस हज़ार दे ले तो ये आ जाएगा आपको ए क्षेत्र में, तो ये भी हट गया। तो आपके पास दो ही बचा, झारखंड, महाराष्ट्र, गोवा या गुजरात, महाराष्ट्र, चंडीगढ़। तो सही उत्तर क्या है दोस्तों इसका? गुजरात, महाराष्ट्र और चंडीगढ़ जो है इसका सही उत्तर है।
आगे आते हैं तो राजभाषा नियम 1976 के किस नियम के तहत हिंदी में प्राप्त पत्रों का जवाब हिंदी में दिया जाएगा? नियम दो, नियम तीन, नियम चार, नियम पाँच। तो राजभाषा नियम का जो वीडियो है उसको मैंने पूरे तरह डिटेल से बनाया है और उसमें नियम पाँच का मैंने जिक्र किया हुआ है और यहाँ पे भी नियम पाँच सही उत्तर है। फिर आप आइए, मणिपुर तथा अंडमान निकोबार किन भाषा क्षेत्र में आते हैं? यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिकी गेम खेला गया, एक क्षेत्र नहीं पूछा गया, दो क्षेत्र पूछा गया है। तो मणिपुर तथा अंडमान निकोबार, तो अंडमान निकोबार आता है ए में और मणिपुर आता है सी में, मतलब हिंदी में देखें तो ग और क में होना चाहिए। तो अब हम ऑप्शन देखते हैं। तो सबसे पहले लिखा है बोथ इन ए रीजन, गलत हो गया। Region A and C respectively, तो यहाँ पर देखिए ट्रिक खेला गया है, region C and A respectively, उल्टा दिया है। रीजन ए, ए में तो निकोबार है ना, तो ये ए बाद में आएगा, तो ये गलत हो गया और ये वाला सही हो जाएगा उत्तर। एंड लास्ट ऑप्शन भी देख लेते हैं, दोनों ग क्षेत्र में, ये बिल्कुल गलत हो गया। तो किस तरीके से कितना आसान सवाल है, जिसे कि अगर आप टेक्निकली पढ़े होते, वीडियोज़ को सुन करके नोट्स बनाए होते, तो आप आसानी से इन सब सवालों को हल कर सकते हैं, कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है। अब मुझे यह भी संदेह होता है कि जो लोग असफल हो जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ टेक्निकल फॉल्ट कर रहे हैं अपनी तैयारी में, क्योंकि हमारा मानना है कि विश्वास एक सबसे पहली सीढ़ी है जो कि आपको जीत दिला सकती है। कुछ लोग विश्वासी हैं और वो फिर भी स्लिप ऑफ माइंड हो जा रहे हैं एग्ज़ाम में, मतलब उनका दिमाग एग्ज़ाम में थोड़ा सा पेशेंस और प्रेशर को नहीं झेल पा रहा है, इस कारण से वो बाहर हो जा रहे हैं। तो उसके लिए उन्हें प्रैक्टिस की आवश्यकता है। चलते हैं अगले सवाल पर। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? तो ये एकदम सिंपल सा सवाल है, बाईस भाषाएं हैं, जहां पर भी बाईस दिखे आप उसे टिक कर दीजिए। तो इस प्रकार से राजभाषा के 90% सवाल जो है वीडियो से आए हैं। एक सवाल जो मैंने आपको बताया जिसमें कि मैंने ईयर क्लियर नहीं किया था, वो सवाल उसे आगे के वीडियोस में कवर कर लिया जाएगा। अब आते हैं disaster management act was enacted on which date. तो डिजास्टर मैनेजमेंट जो मैंने पढ़ाया है उसमें तेईस दिसंबर 2005 का जिक्र हुआ है। तो यहाँ देखिए 2003, 2005, 2003, 2005। तो सबसे पहले अगर हम इसको डेट को ही आइडेंटिफाई करें तो 2003 में तो ये बना ही नहीं है, तो मेरे पास दो ऑप्शन अपने आप हट गए, ए और ए और सी। अब हमारे पास ऑप्शन क्या बचे, बी और डी। अब 21 सितंबर है और 23 दिसंबर है, तो यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिकी है, अगर आपको याद होगा तभी जा कर के आप इस पर 23 दिसंबर 2005 लगा सकते हैं।
अब देखिए IPC की धारा 320 के अनुसार कौन घोर उपहति नहीं है। इस प्रकार के सवाल मैंने मॉक टेस्ट में भी डाले हैं कि कौन से नहीं हैं। तो ये डिटेल में अगर 320 आपने देखा होगा, जिसको कि मैंने बड़े आसानी से बताया है कि आँख, कान, नाक, हड्डी, दांत, जोड़, ठीक है, इमैस्कुलेशन, फिर 20 दिन से ज़्यादा जो है नेचुरल वर्क नहीं कर पाना, तो इन चीज़ों के कारण सिर या चेहरे का विद्रूपीकरण, ये आठों पॉइंट्स जो है ये 320 के तहत कवर किए जाते हैं। इसमें कौन 320 के अंतर्गत नहीं आएगा? तो हड्डी का टूटना ये आएगा, हड्डी का खिसकना ये भी आएगा, कटिंग ऑफ एन ईयर, एक कान काट लेना ये भी आएगा, और सेविंग ऑफ हेड, सिर का मुंडन ये नहीं आएगा। सिर का मुंडन जो है ये घोर उपहति में नहीं आता है। देखिए कितना सिंपल है, अगर आप आसानी से वीडियो सुने होते तो। वैसा कार्य जिनके विरुद्ध आत्मरक्षा का अधिकार नहीं है किस धारा में उल्लिखित है? रेस्ट्रिक्शंस जो है तो आत्मरक्षा का अधिकार 96 से शुरू होकर 106 तक जाता है। उस वीडियो को आप देखिए जिसमें मैंने सेक्शन 99 को पूरी डिटेल से बताया है कि कब एक पब्लिक सर्वेंट अगर गुड फेथ में काम कर रहा है और उसमें गंभीर चोट और मृत्यु की आशंका नहीं होती है तो उसके ऊपर आरओपीडी का लागू नहीं होता है। तो यहाँ पर सेक्शन 99 इसका आसान उत्तर है। आगे आते हैं, which of the following is the primary concern of RPF security का सर्कुलर एक बटा दो हज़ार इक्कीस। तो ये सवाल भी मैंने नहीं पढ़ाया है। सिक्योरिटी सर्कुलर पे मैंने वीडियो एक दो वीडियो कवर किया है, मतलब एक दो ही सर्कुलर कवर किया था जो लास्ट में मैंने वीडियो बनाया था, जिससे कि सवाल नहीं आए हैं। और ये एक बटा दो हज़ार इक्कीस के बारे में पूछा गया है, तो इसको भी मैं अगर छोड़ के चलता हूँ तो अभी तक मैंने दो सवालों को छोड़ दिया है, अभी भी अट्ठारह सवाल मैं छोड़ सकता हूँ। लेकिन इसका उत्तर उत्तर देख लें तो इसमें है बल सदस्यों के आचरण के बारे में, कंडक्ट के बारे में बताया गया है। आगे आते हैं, रेल सुरक्षा बल नियम के तहत निम्न में कौन सजा नहीं है? सजा नहीं है। मैंने हर एक वीडियो में जब RPF रूल पढ़ाया है आपको एक लाइन बोला है, suspension is not a punishment, suspension is not a punishment. तो यहाँ पर आप ऑप्शन अगर पढ़ते हैं तो परिनिंदा है, निलंबन है, पास पर रोक है, वेतन की कटौती है। तो यहाँ पर सस्पेंशन जो है ये सही उत्तर हो जाएगा, suspension is not a punishment. देखिए जब टेक्निकली आप वीडियो को सुनते हैं तो वो सारी चीज़ें आप आसानी से दिख जाएंगी। अब ये अगला सवाल जो है वो रीजनिंग का सवाल है। तो रीजनिंग का सवाल जो है वो अंजलि मैम के वीडियो आएंगे, वहाँ पर वो डिस्कस करेंगी, तो हम रीजनिंग के सवालों को छोड़ते हुए चलेंगे आज।
अब देखिए यहाँ पर एनडीपीएस एक्ट 1985 के तहत निम्न में से कौन सा मादक पदार्थ नहीं है। मैं आपको कितनी बार अपने वीडियोस में बताया है कि आप जिस रैंक के लिए एग्ज़ाम दे रहे हैं उस रैंक की तरह सोचिए। अगर आप एएसआई बन जाते हैं, स्टेशन पर डिप्लॉयड होते हैं, आपको कुछ कॉन्ट्राबैंड्स आइटम दिख जाते हैं, तो आप किस प्रकार से एक्शन करेंगे, किस डिपार्टमेंट को बुलाएंगे। तो इन चीज़ों को लेकर के ही ये सवाल था। इसमें लिखा गया है कि गांजा, अफीम, एमडीएमए और विस्की, अगर आप स्टेशन में ड्यूटी पर हैं और आपको अगर गांजा मिल जाता है तो एनडीपीएस को देंगे, अफीम मिलता है तो भी एनडीपीएस, एमडीएमए मिलता है तो भी एनडीपीएस। लेकिन अगर आपको विस्की मिल जाता है तो किसको देते हैं हम? हम ये देते हैं एक्साइज डिपार्टमेंट को, उत्पाद विभाग जो है, तो हम उसको सब सुपुर्दगी देते हैं। तो इस कारण से ये एनडीपीएस एक्ट के तहत कवर नहीं होता है। बहुत ही आसान सवाल था, थोड़ा सा दिमाग लगाना था। ये सवाल पिछले तीन बार से मैंने आपको डिस्कस किया है, प्रीवियस ईयर में पूछा गया है और इस बार भी पूछा गया। लगातार तीसरी बार ये सवाल मैं देख रहा हूँ। अगर आप तैयारी में जुड़े हैं तो आपको ये पता चल गया होगा। सीपीआर सर्किल का सही क्रम क्या है? तो तीस बार चेस्ट और दो बार ब्रीथ। तो ये इसका सही उत्तर है कि तीस बार छाती पर दबाव और दो बार सांस देना। ये तीन बार लगातार, ये प्रीवियस ईयर इसीलिए कहा जाता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को ध्यान से देखिए, एक दो सवाल आपको मिल ही जाएंगे। अब देखिए आरटीआई एक्ट 2005 में किस धारा में स्वतः खुलासा करने के प्रावधान के बारे में बताया गया है? तो क्या ये धारा चार है, धारा ग्यारह है, धारा बाईस है या धारा चौबीस है? तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों, आरटीआई एक्ट को जब आप पढ़ेंगे तो धारा चार जो है इसका सही उत्तर है। इसके बाद आते हैं IPC के सेक्शन 309 किस अपराध से संबंधित है? तो हमने आपको ये बताया था कि कल्पेबल होमिसाइड 299 से शुरू होता है, क्या शरीर संबंधी अपराध के बारे में शुरू होता है। तो 309 जो है इसमें कहीं ना कहीं शरीर संबंधी अपराध के बारे में जिक्र होगा। तो कल्पेबल होमिसाइड के बारे में देखिए तो ये 299 में है। अटेम्प्ट टू मर्डर, हत्या का प्रयास कहते हैं ना 307, आत्महत्या का प्रयास और डेथ बाय नेग्लिजेंस, तो डेथ बाय नेग्लिजेंस भी आपको पता होना चाहिए 304 ए या 304 ए या बी में इसके बारे में बताया गया है। लेकिन जो है अटेम्प्ट टू सुसाइड जो है आत्महत्या का प्रयास, ये जो है आपको सेक्शन 309 में हो जाता है। अगर आपको नहीं भी पता है तो देखिए मैंने किस प्रकार से इन चीज़ों को एलिमिनेट कर दिया कि हमको ये पता है culpable homicide 299, attempt to murder 307 और इसके बाद जो है डेथ बाय नेग्लिजेंस जो है वो 304 304 में दिया गया है ए और बी 304 बी में दिया गया है डॉरी डेथ के बारे में। तो आप इस तरीके से एलिमिनेट करके एक ही बचता है और ये सही हो जाता है। तो ऐसी भी चीज़ें एग्ज़ाम हॉल में काम करती हैं। अब देखिए, which of the following is not under small arms. Small arms के अंतर्गत कौन नहीं आता है? पिस्टल, कार्बाइन, इंसास। तो अपने डिपार्टमेंट में जितने भी आर्म्स हैं वो सारे स्मॉल आर्म्स हैं, ठीक है, वो सारे ही स्मॉल आर्म्स हैं, इसलिए इसमें नन ऑफ these answer हो जाएगा। अब देखिए, रेलवे सुरक्षा बल 1987 के किस नियम में ऑर्डरली रूम का विवरण है? ये मैंने आपको रिवीजन वीडियो में बताया था। 160 में ही जो है इस ऑर्डरली रूम के बारे में बताया गया है। तो नियम 156, नियम एक सौ अंठावन, नियम 160, नियम एक सौ बासठ। सही उत्तर है दोस्तों नियम 160 में इसके बारे में बताया गया है। अब आपको देखिए, क्या मैंने 232 नहीं पढ़ाया है आपको? एमसीआर के बारे में पूछा गया है, मंथली क्राइम रिव्यू के बारे में, 231, 232, 233, 234। सही उत्तर है दोस्तों 232 में जो है एमसीआर मंथली क्राइम रिव्यू। एकदम जेन्युइन सवाल पूछा गया था, इसमें गलती की संभावना बिल्कुल नगण्य थी। ध्यान से पढ़ना था और सवाल को हल करना था। 80 में 79 लाने वाला ये है, 80 में 80 आ जाएगा इसमें, बहुत लोगों को आया भी होगा, लेकिन 80 में 79 लाने वाला ये क्वेश्चन पेपर है। आइए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 में बर्डन ऑफ प्रूफ क्या लिखा हुआ है? भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्न में से कौन सी धाराएं सबूत के भार से संबंधित हैं? 101, 102, 103, 104, 105, 106। तो ये सारे जो हैं, ये सारे ऑल ऑफ these 106 तक सभी जो है ये किसमें है? सबूत के भार से संबंधित हैं। तो सिंपली अगर डीपली आप पढ़े होते तो ये आपको चीज़ें गलत नहीं हुई होती। फिर आइए, खुली डिलीवरी केवल तभी दी जा सकती है यदि पैकेज is broken और टॉर्न, पैकेज का वजन कम लग रहा हो, there is a suspension of pilferage in all of these cases. तो हमेशा जो है सभी परिस्थितियों में जो है ओपन डिलीवरी दी जाएगी। अगर माल लेने वाले को लगता है कि चोरी हो गई है, उसको वजन कम लग रहा है, या फिर उनको ऐसा लग रहा है कि ये फटा हुआ है, टूटा हुआ है। तो बहुत आसान ये सवाल था। फिर है, एक मरीज को निम्न में से किन समस्या के होने पर हिमलिच मैनूवर तकनीक का प्रयोग किया जाता है? तो ये हिमलिच मैनूवर तकनीक, ये तीसरा सवाल आया जो कि मैंने आपको नहीं पढ़ाया है, और ऐसे सवाल एग्ज़ाम में रहते हैं एक दो जो आपके दिमाग को थोड़ा चकरा दे और सही सवाल जो आसान सवाल है उसको भी आप गलत कर लें, उसके लिए ही ये सारी चीज़ें दी जाती हैं।
आइए देखते हैं इसके आंसर को। सांस नली के अवरोध में, हृदय आघात में, भारी रक्तस्राव में, उल्टी में। तो ये जो है आपको सांस नली में अवरोध होने पर, ब्लॉकेज ऑफ एयरवेज में, तब इसका उपयोग किया जाता है। किसका? हिचलिक सॉरी हिमलिच मनूवर तकनीक का। तो ये सवाल मैंने कवर नहीं किया है, तो ये तीसरा सवाल है जो मैंने कवर नहीं किया है। आगे देखिए, ये रीजनिंग के सवाल है। रीजनिंग का सवाल आपको जो है अंजलि मैम कवर करेंगी। इसके बाद भी रीजनिंग के ये सवाल हैं। अब आते हैं, ये देखिए कितना सिंपल सा सवाल है। पचासों क्या सौ बार मैंने वीडियो में बताया है। विशेषज्ञ की राय की परिभाषा इंडियन एविडेंस एक्ट की धारा 45 में है, सेक्शन 45 में है। तो इसमें बहुत ही आसान सवाल। इसके बाद देखिए, ये थोड़ा सा प्रैक्टिकल सवाल पूछा गया कि अगर उपद्रवियों द्वारा एक ट्रेन या ट्रेन को रोककर उस पर पत्थर मारा गया तो उन पर रेलवे एक्ट की कौन सी धाराएं लग सकती हैं। तो अब ध्यान रखिए कि रेलवे एक्ट आपके जहां पर ड्यूटी करते हैं वहां पर इस प्रकार की घटनाएं हुई होंगी या नहीं भी हुई है। तो मैं ट्रेनिंग सेंटर में आप लोगों को यह बताता हूं कि आपकी ड्यूटी अगर कहीं पर लगती है तो you have to visualise the incident. आप इंसिडेंट को विजुअलाइज करिए कि कौन-कौन सी घटनाएं आपके ड्यूटी क्षेत्र में हो सकती हैं। तो उसी प्रकार की यह सवाल है। 143 एवं 145, तो 145 न्यूसेंस को किया जा सकता है, लेकिन 143 तो होगा नहीं, तो इसलिए पहला ऑप्शन खत्म हो गया। दूसरा ऑप्शन है 141, 154, तो ये भी नहीं होगा। 141 तो चैन पुलिंग के लिए लगता है, गलत हो गया। 153, 160, तो 153 को देख सकते हैं, लेकिन 160 जो है वो क्या है, 160 हो जाएगा बूम डैश के कारण, तो बूम डैश तो हुआ नहीं है, तो तीन ऑप्शन खत्म, तो बचा क्या, 153 और 174, और वही सही उत्तर है। तो इसको कहते हैं एलिमिनेशन मेथड, जिससे कि आप सवालों तक पहुंच सकते हैं। इसके बाद देखिए सवाल है, छोटे मोटे दंड के तहत अधिकतम कितने रकम का जुर्माना लगाया जा सकता है। तो आपको ये पता है कि 7 दिन से ज़्यादा का वेतन नहीं काटा जाता है, ये मैंने आपको पढ़ाया है और वही इसका उत्तर है। फिर ये इंग्लिश ये रीजनिंग के सवाल आगे हल करके आएंगे वीडियो उसके लिए। अब आइए, अब देखिए इसमें क्या है, निम्न में से कौन सा मॉड्यूल आर एस एम एस में उपलब्ध है। आर एस एम एस में उपलब्ध है, तो आर एस एम एस का मैंने वीडियो बताया था और वो वीडियो अगर आपने देखा होगा तो एक ही वीडियो मैंने लाया है, उसी से ये सवाल आया है। क्राइम रिकॉर्ड एवं रजिस्टर ये उपलब्ध है, विशेष स्पेशल इंटेलिजेंस ब्रांच ये भी है, मंथली क्राइम रिव्यू और उसके बाद इनमें सभी, तो ये सारे मॉड्यूल जो है इसमें उपलब्ध हैं। तो एक चीज़ें देखिए, अभी तक निष्कर्ष ये आ रहा है कि जहाँ पर ऑल ऑफ सॉरी, जहाँ पर ऑल ऑफ these है मैक्सिमम टाइम वो उत्तर हुआ है। अब देखिए आपको, क्या मैंने आपको रेल सुरक्षा बल का नियम बयालीस नहीं पढ़ाया है? इनमें से किनके प्रावधान हैं? रेल सुरक्षा बल के अधिकार एवं कर्तव्य के बारे में, भर्ती किए गए बल सदस्यों के प्रशिक्षण के बारे में, रेल सुरक्षा बल की तैनाती पर प्रतिबंध और रेल सुरक्षा बल की संगठनात्मक संरचना। तो हमने आपको restrictions on deployment of RPF नियम बयालीस में पचासों क्या सौ बार मैंने बताए हैं। हर वीडियोज़ को मैंने इस तरीके से बताया कि ये सवाल आपके लिए आएंगे क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट होते हैं। नियम इकतालीस और नियम बयालीस ये बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अगर आप एएसआई बन जाते हैं तो आप कहाँ अपने अपने लोगों को डिप्लॉय करते हैं, किस प्रकार से ड्यूटी लगेगी, उन चीज़ों के बारे में तो ये जानना आवश्यक है। ये भी मैंने पढ़ाया हुआ है। आगे आते हैं, देश भर में rpf दस्तों में इनमें से किस प्रकार के श्वान हैं? तो एक चीज़ देखते हैं कि अगर अभी तक हमने ऑल ऑफ these वाले को क्लियर किया है कि जहाँ पर भी ऑल ऑफ these है वो इसका उत्तर हो जाता है। तो यहाँ पर भी देख लेते हैं, लिखा है केवल स्नीफर एवं ट्रैकर। तो ये भी मैंने बोला है कि जहाँ पर भी आपको ओनली दिख जाए सतर्क हो जाइए, उसके 99% संभावना है कि वो ऑप्शन गलत होगा, 99% एक्यूरेसी होता है। तो इसको मैं ऐसे ही काट दूंगा बिना इसको देखे हुए। आगे आते हैं, तो दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है स्नीफर विस्फोटक, स्नीफर मादक पदार्थ एवं ट्रैकर, तो ये हो सकता है। फिर है स्नीफर एक्सप्लोसिव ट्रैकर एवं सहायक सहायक जो है सपोर्ट डॉग्स कोई नहीं, इनमें से ऑल ऑफ these. तो अब ऑल ऑफ these तो उत्तर हो नहीं सकता है क्योंकि मैंने पहले ही जो है फर्स्ट ऑप्शन जो है इसको काट दिया, तो ऑल ऑफ these तो ख़त्म। तो ऑप्शन क्या बचा हमारे पास जो है ये स्नीफर विस्फोटक और स्नीफर मादक पदार्थ और ट्रैकर, ये इसका सही उत्तर होगा। तो देखिए किस प्रकार से आपको आसानी से चीज़ें हल कर सकते थे, दिमाग खुला रखना है सिर्फ। निम्न में से कौन सी चोरी का केस विशिष्ट रिपोर्ट केस नहीं है, जो स्पेशल रिपोर्ट केस नहीं है? बुकशुदा सामान मूल्य पचहत्तर हज़ार, रेल सामग्री मूल्य पचहत्तर हज़ार, रेलवे सामग्री मूल्य पचपन हज़ार और बुकशुदा सामान मूल्य एक लाख पच्चीस हज़ार। तो बुक्ड वैल्यू जो है, बुक्ड वैल्यू का सामान जो पचहत्तर हज़ार है उसकी जगह इसको कर दीजिए अस्सी हज़ार, तभी होता है ये क्या स्पेशल केस में आता है। यहाँ पचहत्तर लिख दिया है इसलिए ये बाहर हो जाएगा। रेलवे मटेरियल में हम लोग चालीस हज़ार से ही शुरू हो जाते हैं इसलिए ये सही हो गया। फिर रेलवे मटेरियल वैल्यू ऑफ पचपन हज़ार ये भी दिया तो ये भी आ जाएगा क्योंकि चालीस हज़ार से ज़्यादा है। और बुकशुदा जो है एक लाख पच्चीस क्योंकि अस्सी हज़ार से ज़्यादा है। तो देखिए किस तरीके से खेला गया है आपके दिमाग के साथ। आगे आते हैं, निम्न में से कौन सा अधिनियम भारत में वन्य जीवों की रक्षा एवं संरक्षण पर केंद्रित है?
तो मैं आपको बता दूं कि ये चौथा सवाल है जो मैंने आपको नहीं पढ़ाया है, लेकिन ये कॉमन सेंस का सवाल है। ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है वो पर्यावरण से संबंधित है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर ये वन्य जीवों के संरक्षण के लिए है। वन संरक्षण अधिनियम ये फॉरेस्ट से संबंधित है। और इसके बाद जो लास्ट इनमें से कोई नहीं, तो बड़े आसानी से आप इसको नाम में ही लिखा है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, तो इसको आप तुक्का भी खेल सकते थे, तो सीधे ये सही हो जाता आपका। अब आपको देखिए ये थर्ड पार्टी के लिए संलिप्तता की स्थिति में सूचना प्राप्त करने की समय सीमा मैंने 40 दिन बहुत बार आपको बताया है, तो 40 डेज इस ऑप्शन में है, तो 40 दिन इसका सही उत्तर हो जाता है। निम्न में से कौन मिसिंग रिपोर्ट जारी करता है? मिसिंग गुड्स रिपोर्ट, जो भी सामान जो है मिसिंग गुड्स रिपोर्ट कौन जारी करता है? RPF इंस्पेक्टर गलत। Supervisor of C N W, C N W क्या हो गया? कैरेज वैगन नहीं। स्टोर डिपार्टमेंट ये भी नहीं करते हैं। कॉमर्शियल सुपरवाइजर जो है वो इसको करता है, तो आंसर भी देखने की आवश्यकता नहीं है। Commercial supervisor is the right answer. निम्न में से कौन सरीसृप नहीं है? सर रेप्टाइल में कौन नहीं आता है? रेप्टाइल में तो सांप तो आता ही है, सांप रेंग रेंग के चलता है। छिपकली भी आता है, छिपकली भी ऐसे चलती है। बिच्छू जो है और कछुआ, तो कछुआ रेप्टाइल है क्योंकि वो भी। और यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा वो है बिच्छू, स्कॉर्पियन जो है वो सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ देखिए RPUP एक्ट 1966 में मेंबर ऑफ the force किसको कहा जाता है? बहुत ही ट्रिकी सवाल यहाँ पर पूछा गया है, क्योंकि जब हम RPF एक्ट पढ़ते हैं तो RPF एक्ट में मेंबर ऑफ the force हो जाता है constable to DG, but but जब RPUP एक्ट पढ़ते हैं तो ये पहुंच जाता है कांस्टेबल टू आईपीएफ तक। तो आप पढ़िए इसमें सहायक उप निरीक्षक के नीचे के सभी रैंक गलत हो गया, निरीक्षक से नीचे सभी रैंक ये भी हो सकता है। फिर है ऑल रैंक बिलो एएससी गलत हो गया, and all rank above up to ASC तो ये भी गलत हो गया। तो इसमें क्या दिया गया आंसर इसका हो जाएगा सहायक सुरक्षा आयुक्त से नीचे सभी रैंक। यहाँ पर देखिए वेरी गुड, ये देखिए यहाँ पर दिया गया है ऑल रैंक्स बिलो एएससी, तो एएससी के नीचे जितने लोग हैं वो सभी इसमें कवर होते हैं। और यहाँ पर देखिए एक बिलो आईपीएफ दिया है, मतलब आईपीएफ इसमें छूट गया, इस कारण से ये उत्तर गलत हो गया, ये उत्तर सही हो गया, क्योंकि बिलो आईपीएफ मतलब आईपीएफ को छोड़ दिया गया। लेकिन होता क्या है, कांस्टेबल टू आईपीएफ कवर होना चाहिए, वो इसमें हो गया आपको ऑप्शन नंबर सी, सहायक सुरक्षा आयुक्त के नीचे सभी रैंक में। आगे आते हैं ट्रेन स्कॉटिंग के दौरान, ये सवालों पर बहुत लोगों को डाउट था। ट्रेन स्कॉटिंग के दौरान एक महिला यात्री आपके एक सहयात्री आप आपसे एक सहयात्री के दुर्व्यवहार की शिकायत करता है तो आप क्या करेंगे? तो अपने पास जो है IPC के सेक्शंस तो है नहीं, तो हम क्या करेंगे? दोनों को समझौते के लिए कहेंगे नहीं, अपराध हो गया है तो समझौता नहीं कराना है। Will abuse to co passenger, सहयात्री को गाली देंगे? बिल्कुल नहीं, ये आपके लिए क्या होगा? सॉफ्ट स्किल के खिलाफ होगा। सहयात्री को पीटेंगे? बिल्कुल नहीं, ये एक और ऑफेंस हो जाएगा। तो बचा एक ऑप्शन कि जीआरपी के आने तक सतर्कता रखेंगे। तो ये कॉमन सेंस का सवाल था, इसमें पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं। RPF is authorised under NDPS act for which of the following action. तो मैंने देखिएगा लास्ट के जो second part two special video part two लाया है या पार्ट वन जो स्पेशल वीडियो आया था उसमें मैंने आपको ये कवर कर रखा है कि rpf को गिरफ्तारी के सॉरी जांच के अलावा सारी चीज़ों के पावर इसमें सॉरी केवल तलाशी, गिरफ्तारी, जब्ती जो है इन चीज़ों के बारे में बताया गया है। यहाँ पर आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि केवल शब्द पर यहाँ डाउट किया गया, क्योंकि सिर्फ केवल तलाशी दिया है, फिर केवल तलाशी एवं जब्ती दिया है, केवल तलाशी जब्ती तथा गिरफ्तारी, तलाशी जब्ती गिरफ्तारी तथा जांच। तो यहाँ पर ये ध्यान देना है कि पढ़ते जाना, एक एक चीज़ बढ़ते जा रहा है। तो इन्वेस्टिगेशन तो हम करते नहीं हैं एनडीपीएस एक्ट में, हम तो हैंडओवर कर देते हैं डिपार्टमेंट को, तो इन्वेस्टिगेशन तो हम ऐसे भी नहीं करते क्योंकि इंक्वायरी हमारा पार्ट है। तो इस शब्द को जैसे ही छांटेंगे आपका उत्तर आ जाएगा केवल तलाशी, जब्ती तथा गिरफ्तारी। इसके बाद है कि zonal training institution of RPF can be headed by an officer of the rank of. तो आपको अगर पता होगा कि जो भी है एएससी से शुरू होता है principal training centre zonal central centre का, और उससे ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पर ऑप्शन आप पढ़ लीजिए आईपीएफ और एबव, तो आईपीएफ तो होगा नहीं, एएससी और एबव ये हो सकता है, फिर एससी और एबव नहीं, एएससी छूट गया इसमें, इनमें से कोई नहीं। तो ये दूसरा सवाल इसका सही उत्तर हो जाएगा एएससी और एबव। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। ये सवाल आपको अंजलि मैम कवर करेंगी। फिर आइए, एनडीपीएस एक्ट के तहत अधिकतम सज़ा कितनी है? तो जब ये सवाल सेट किया गया है तो ये सवाल थोड़ा विवाद का है। मैंने भी इसको बताया है 20 साल, क्योंकि पहले 20 साल था और 2019 में इसमें कुछ अमेंडमेंट होकर के मृत्यु दंड तक हो गया है। तो इस सवाल को हम सम विवाद के घेरे में रखते हैं, लेकिन ऑप्शन के हिसाब से 20 साल या मृत्युदंड दोनों में से मृत्युदंड होना चाहिए क्योंकि अमेंडमेंट हो चुका है इसमें। आगे आते हैं कोरस। कोरस तो मैंने आपको बताया था कि कोरस पूछेगा ही, तो commandos for railway security is the right answer. आप इसको आसानी से पढ़ेंगे तो भी मिल जाएगा। कमांडोज ऑन रेलवे सिस्टम गलत, कमांडोज फॉर रेलवे सर्विस नहीं, and chief of railway account service ये भी नहीं होगा। सीधा सा बात है कि commandos for railway security is the right answer. अब देखिए अभी तक मैंने आपको चार सवाल नहीं पढ़ाए थे, एक और सवाल आपको मिल गया। CrPC 459 जो है ये मैंने आपको डीपली नहीं पढ़ाया है। वैसे मैंने बताया है कि चार सौ चौवन से शुरू होता है संपत्ति का व्ययन, जो कोर्ट में हम संपत्ति सीज करके डालते हैं उसको डिस्पोजल कैसे किया जाता है, उन सब चीज़ों के बारे में चार सौ चौवन से शुरू होता है। तो इसके हिसाब से भी अगर थोड़ा देखें तो हम हल कर पाते हैं, देखते हैं। कैंसिलेशन ऑफ बेल बॉन्ड ये नहीं होगा, सीजर ऑफ प्रॉपर्टी ठीक है ये भी नहीं, सीज नहीं करते हैं हम लोग। Selling of perishable property and plea bargaining, plea bargaining भी यहाँ कवर नहीं होता है। तो सेलिंग ऑफ पेरिसेबल प्रॉपर्टी, विनश्वर संपत्ति की बिक्री, ये कहा जाता है चार सौ उनसठ में कि अगर कोई आपने आर्टिकल सीज किया है जो पेरिसेबल है, जो ख़त्म हो सकता है, जो <clears throat> विनश्वर है, तो पेरिसेबल प्रॉपर्टी को जो है हम क्या करते हैं, सेल आउट करते हैं और सेल आउट करके जो अमाउंट बचता है उसे हम सीजर अमाउंट के तौर पर रखते हैं। मोटा मोटी ये समझते हैं, इसमें ये बताया गया है। बाकी उस डीपली उस सेक्शन को हम लोग जिक्र करेंगे। तो अब मैं इसको भी लेकर के चलता हूँ कि ये पांच सवाल, पांचवा सवाल है जिसे कि मैंने अपने वीडियोस में अभी तक कवर नहीं किए हैं। इसके बाद आते हैं निम्न में से कौन सब, कौन सभी उच्च विस्फोटक हैं। तो अगर आप मेरा डिजास्टर मैनेजमेंट का पिछले साल का एग्जाम के पहले का वीडियो देखेंगे तो ये वीडियो, ये सवाल वहाँ पर दिया हुआ है कि जो टीएनटी है, इसमें आप देखेंगे तो टीएनटी है, गिलेटिन है, डायनामाइट है और आरडीएक्स है। ये जो है ये सारे जो है उच्च विस्फोटक की श्रेणी में आते हैं। इसके बाद ये बहुत ही आसान सा सवाल था, ये आपके दिमाग से खेला गया था। जोनल स्तर पर रेलवे के लेखा विभाग के प्रमुख का पदनाम निम्न में से क्या होता है। हुआ क्या था कि सभी चीफ के आगे प्रिंसिपल वर्ड जुड़ गया था, ठीक है ना, इस कारण से इस सवाल को पूछा गया और सारे लोग जो है कंफ्यूज हो गए। पी सी एफ ए, फिर है P C A O, F A and C A O और ऑप्शन है पी सी एफ एम, इसलिए आप लोग कंफ्यूज हो गए। लेकिन जो एफ एंड सी ओ है वो होता है फिनांस का क्या, F A and C A O is the chief of finance department, ठीक है, accounts department, sorry accounts department किसके लिए, जोनल स्तर पर। तो अब आपके लिए एक सवाल मैं देता हूं कि आप इसका फुल फॉर्म कमेंट करके बताइए कि F A and C A O का फुल फॉर्म क्या होता है। अब मॉक ड्रिल हम क्यों करते हैं, आपको ट्रेनिंग में कराया जाता है, किस कारण से, knowing the dos and don'ts, Find the areas of improvement, increase efficiency and speed, all of these. तो फिर देखिए यहाँ पर ऑल ऑफ these वाला ही उत्तर सही हो रहा है, तो मैक्सिमम इसमें भी हम एक चीज़ निकाल लिए। चोरी की सज़ा 379 में बताया गया है, पचासों बार मैंने बताया है, 3 साल तक की सज़ा या जुर्माना या दोनों, तो इसमें भी 3 साल बिल्कुल सही है। इसके बाद है भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अनुसार निम्न में से कौन एक सुसंगत स्वीकृति है? प्रलोभन द्वारा स्वीकृति, तो हमेशा हम लोग कहते हैं ना कि थ्रेट इंड्यूसमेंट ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए संस्वीकृति में, तो ये प्रलोभन तो गलत हो गया कि हम इंड्यूसमेंट करके जो है बोले उससे कन्फेशन ले लिए। Confession to a police officer ये तो मान्य होता नहीं है, धमकी से थ्रेट में भी नहीं होगा, तो नन ऑफ these हो जाएगा आंसर, नन ऑफ these. देखिए कितना आसानी से सवाल जो है हल हो रहा है और आप लोग बोल रहे हैं कि सवाल बने नहीं, गलत हो गए। आगे देखिए, बल सदस्य द्वारा फायरिंग करने पर, फायरिंग के हर मामले पर निम्न में से क्या आवश्यक है? तो हमेशा ये पता है कि अगर आप ओपनिंग ऑफ फायर करते हैं तो आपके ऊपर कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बनेगा, आपको सस्पेंशन दिया गया है, रिवार्ड दिया गया है, कोर्ट ऑफ इंक्वायरी और स्पेशल रिपोर्ट, तो यहाँ कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का गठन किया जाएगा। समन की तामील की प्रक्रिया, अब इससे आसान सवाल क्या हो सकता है? 61 समन का प्रारूप और 62 में समन के तामील की प्रक्रिया, इससे आसान क्या हो सकता है? आगे देखिए, rpf के कितने बटालियन हैं, ये आपको ट्रिकी क्वेश्चन दिया गया है। ऐसे तो हम 16 बटालियन तक पढ़ते हैं, लेकिन 13 बटालियन नहीं है, तो एक माइनस करके 15 हो जाएगा और 15 इसका सही उत्तर है। <clears throat> इसके बाद ये भी मैंने आपको पहले ही कवर कर रखा है, ये तो मैंने लगता है 2 साल पहले ही इस पे वीडियो मैंने बनाया हुआ है। हथियारों की छिनौती के विरुद्ध बचाव के लिए रेल सुरक्षा बल का कौन सा अस्थायी आदेश है? तो स्टैंडिंग ऑर्डर 60 इसके बारे में सही उत्तर है। अब ये कॉमन सेंस का सवाल है फर्स्ट एड का। गंभीर रक्तस्राव की स्थिति में चोटिल व्यक्ति की सहायता के लिए निम्न में से क्या करना सही है? मान लीजिए आपकी उंगली कट जाती है तो हम लोग कहते हैं ना कि इसको दबा के रखो, ऊपर की तरफ करके रखो, वही चीज़ है। किसी बाहरी वस्तु से घाव को निकाल देना नहीं, हो सकता है कि वो हथियार क्या हो, जंग लगा हो तो टिटनेस हो जाएगा, एक नया बीमारी। चिल्लाते हुए भाग जाना, ये तो बिल्कुल नहीं करना है, पैनिक नहीं होना है। वाइप ऑल ब्लीडिंग, सारे बहाते हुए खून को पोंछना, पोंछना नहीं है, खून बहते रहेगा, पोंछते रहेंगे, बहता रहेगा, पोंछते रहेंगे, खून को तो रोकना है ना, तो उस पर हम डालेंगे प्रेशर और वो खून रुक जाएगा। अब अभी जो है रूस और यूक्रेन के बीच जो है वो चल रहा है विवाद, झगड़ा, तो वहाँ से एक करंट का सवाल बना कि ओडो ओडेसा, तो यहाँ उड़ीसा लोग बहुत लोग पढ़ लिए इसको, जिसके कारण की गलत हुआ। ये है ओडेसा, ओडेसा है यूक्रेन का शहर।
अच्छा चलिए ठीक है, इस सवाल को देख लेते हैं। तो ये भी मैंने नहीं पढ़ाया है, तो छः आपके ये सवाल हो गए। आगे आते हैं, ये भी आपको साइन, ये जीके के सवाल है। जीके के सवाल को बहुत कम कवर किया है मैंने। तो यहाँ पर निकट दृष्टि दोष के बारे में बताया गया है, किसे साफ नहीं देखा जा सकता है। तो हमेशा ये देखिए, अगर आपको लिखा रहे निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष, तो निकट दृष्टि दोष में दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है और दूर दृष्टि दोष में निकट नहीं दिखाई देती है। मतलब अगर दोष शब्द जुड़ गया है तो उल्टा हो जाता है, लेकिन सिर्फ निकट दृष्टि लिखा होता तो नज़दीक और दूर ऐसे हो जाता। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दूर की वस्तुएं जो है वो दिखाई नहीं देती हैं। इसके बाद खरगोश हिरन का सवाल तो रीजनिंग का है, ये सारे रीजनिंग में कवर किए जाएंगे। तो अभी तक छः सवाल हैं जो मैंने नहीं पढ़ाए हैं। आप देखिए रेलवे एक्ट 1989 की धारा में किस धारा में ट्रेन में पटाखे ले जाना अपराध है? तो गैस सिलेंडर किस में, एक सौ चौंसठ में मना है, तो ठीक उसी में पटाखा भी मना है। तो ये सिंपल सवाल एक सौ चौंसठ इसका सही उत्तर है। फिर आइए कि कौन झगड़े को सुलझाने के लिए एक रचनात्मक दृष्टिकोण नहीं है। अगर कहीं झगड़ा हो रहा है तो वहाँ किस प्रकार से आप जो है झगड़ा नहीं सुलझा सकते हैं। तो धैर्य, धैर्य तो ठीक है, एग्रेशन, डिस्कशन, ओपननेस। तो झगड़ा में अगर आप एग्रेशन जाके दिखाएंगे तो क्या होगा, वो घी का काम करेगा, वो और आगे बढ़ जाएगा। आगे है, भारत में एक छः वर्ष के उम्र के बालक को किस जेल, किस के लिए जेल हो सकती है, किसके लिए जेल हो सकती है? तो never, heinous offence, serious offence, any offence under IPC. तो आपको लिए जे जे एक्ट का सवाल पूछा गया है। जे जे एक्ट में ये कहा गया है कि कोई भी जुवेनाइल है उसको जेल नहीं भेजा जाएगा, कभी नहीं जेल भेजा जाएगा। उसको कहाँ भेजा जाएगा? जुवेनाइल होम में या फिर ऑब्जर्वेशन होम में भेजा जाता है। गिरफ्तार व्यक्ति की तलाशी के बारे में कितनी बार बताया? 51 के 1 में पुरुष, 51 के 2 में महिला के बारे में बताया गया। तो CrPC सेक्शन 51। आपको फिर आईईडी के चारों तरफ, आईईडी के चारों तरफ बालू की बोरियां रखने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो अब जो डिजास्टर मैनेजमेंट है इस पर मैं पूरा सीरीज़ लेकर के आ जाऊंगा, क्योंकि कुछ कुछ सवाल छूट जा रहे हैं, बार बार छोटी छोटी चीज़ों से मिस हो रहे हैं। इसको बटरेसिंग बोलते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ बम है, चारों तरफ जो है इसे क्या किया गया, बालू की बोरियां लगा दी गई, जिससे कि अगर वो फटता भी है तो उसके प्रभाव को कम किया जाता है, बटरेसिंग, उसको दबा दिया जाता है।
तो ये सातवां सवाल, मैं इसको भी इस तरीके से लेके चलता हूँ ये पूरी ईमानदारी के साथ कि ये सातवां सवाल है जो कि मैंने आपको वीडियोस में कवर नहीं किया है। अब ये देखिए, निम्न में से कौन एक धातु नहीं है, ये तो जीके का सवाल है, इसे तो मैंने कवर नहीं किया, लेकिन सिंपल सा यहाँ पर जो है हीरा इसका उत्तर हो जाएगा। और ये आठवां सवाल जिसे कि मैं कवर नहीं किया हूँ उसे लेकर के चल रहा। इसके बाद आइए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्न में से कौन सी धारा इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों की ग्राह्यता से संबंधित है। तो जो आपने तेरह घंटे वाला वीडियो देखा होगा उसमें मैंने 65 के बी को कवर किया है और मैंने हमेशा बताया है कि इंडियन एविडेंस एक्ट में जहाँ पर भी सेक्शन में ए बी सी या इस तरह से जुड़ा है वो सारे अमेंडमेंट किए गए हैं IT act के तहत। तो इलेक्ट्रॉनिक्स अभिलेखों की ग्राह्यता इसमें ए बी सिर्फ एक ही में है और वही इसका उत्तर भी है। इसके बाद देखिए कि ये सिंपल जीके का सवाल है, इसको भी मैं अगर कहूँ तो ये नौवां सवाल हो जाएगा जिसे मैंने कवर नहीं किया है। तो ऊष्मा के प्रवाह की सही दिशा क्या है, इसमें एकदम कॉमन सेंस का सवाल है कि अगर हम किसी रड को गर्म करते हैं, किसी रड को हम गर्म करते हैं तो जहां हम जिस पॉइंट को गर्म करते हैं वो पॉइंट गर्म होता है तब धीरे धीरे बढ़ते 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 आके हमारा हाथ जलता है। तो जहां गर्म हुआ वो हाई टेम्परेचर हो गया और जहां गर्म नहीं हुआ वो लो टेम्परेचर हुआ। तो उच्च तापमान से निम्न तापमान की तरफ जो है ऊष्मा का प्रवाह होता है। तो बहुत सिंपल चीज़ था, कॉमन सेंस की चीज़ है। इसके बाद आइए, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 143 निम्न में से किससे संबंधित है। तो 143 अगर आपको CrPC, ये भी मैंने जो है आपको क्या किया है, कवर नहीं किया है। तो मैं ये दसवां सवाल है जो कि कवर नहीं किया है। अगर इसका उत्तर अगर देखा जाए तो वो होगा, इसमें देखिए arrest by private person, warrant का निष्पादन, हाउस अरेस्ट एंड जब्त माल की नीलामी। तो ये बिल्कुल इसमें से एक भी उत्तर सही नहीं है, ये कन्फ्यूजन यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन में। Question is wrong, no option is correct. इसके बाद आइए चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के बारे में बताया गया है कि डिस्ट्रिक्ट में कौन सेटअप कर सकता है, तो स्टेट गवर्नमेंट की कर सकती है। तो इसका सही उत्तर है स्टेट गवर्नमेंट। इसके बाद आपको देखिए कि what is the boiling point of water in degree Celsius. तो आपको पता है कि 100 डिग्री सेल्सियस पर जो है पानी उबलने लगता है, तो ये 100 डिग्री सेल्सियस कॉमन सा सवाल है। CrPC सेक्शन 70 में किसका वर्णन किया गया है, तो ये भी बहुत ही आसान सवाल है कि हमने आपको बताया है कि इकसठ से लेकर उनहत्तर तक समन के बारे में है, फिर उसके बाद वारंट के बारे में बताया गया। तो 70 में ओनली फॉर्म ऑफ समन्स, केवल केवल शब्द का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर केबल पर ध्यान से देखना है। फिर केवल गिरफ्तारी के वारंट के प्रारूप के बारे में, तो केबल केबल को काटते जाइए। गिरफ्तारी के वारंट की प्रारूप एवं अवधि ये सही हो जाएगा। समन का प्रारूप और अवधि, समन तो है ही नहीं, वारंट के बारे में बताया गया है सेवेंटी में, तो देखते हैं बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। तो बहुत सिंपल, एग्जाम हॉल में आपको स्कूल रहना है। अब कोविड नाइन्टीन अभी गया है, उसके बारे में ये सवाल पूछा है कि कौन सा सहायक नहीं है, तो नियमित हाथ धोना ये तो बिल्कुल ज़रूरी था, मास्क पहनना बिल्कुल ज़रूरी था, यूपीआई से पैसा देना, इससे ये तो सहायक है, यूपीआई से पेमेंट करना सहायक है क्योंकि पैसा छू के देंगे तो उससे भी कोविड फैलता है, तो रोकने में सहायक नहीं है। तो यूपीआई से पैसा, सार्वजनिक परिवहन का उपयोग, तो ये यूपीआई जो है पे, पेइंग थ्रू यूपीआई, ये जो है कोई ऐसा मेथड नहीं है, इसमें ये मेथड नहीं बताया गया था कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को रोकने में, लेकिन ये बोला गया था कि आप हाथ हमेशा धोइए, अभी भी लोग धो रहे हैं, मास्क अभी भी पहने जा रहे हैं, और पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उपयोग करने से मना किया गया था। तो ऑप्शन के हिसाब से यूपीआई से पैसे देना ये सही उत्तर हो गया। रेल सुरक्षा बल का ऑपरेशन दूसरा, तो ऑपरेशन वाला एक वीडियो मैंने बनाया है, वो ऑपरेशन दूसरा ये अनऑथराइज्ड वेंडिंग से संबंधित है। उस ऑपरेशन के वीडियो को मैं फिर से आपको अपलोड कर दूंगा क्योंकि ये बार बार ऑपरेशन से एक सवाल रह ही रहा है, तो अभी तक जितने ऑपरेशन चलाए गए हैं वो सारे इसमें कवर हो जाएंगे। इसके बाद में से निम्न में से कौन एनएचआरसी के चेयरमैन हो सकते हैं, तो पहले तो एक्स चीफ जस्टिस होते थे, अब चीफ जस्टिस भी हो सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के। तो यहाँ देख लेते हैं, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर नहीं हो सकते, भूतपूर्व सांसद नहीं हो सकते, कोई भी मिनिस्टर किसी राज्य का नहीं हो सकता, तो एक ही बचा, जो बचा वही उत्तर है, सर्वोच्च न्यायालय के भूतपूर्व न्यायाधीश। इस तरीके से एलिमिनेशन करके आप इसको कर सकते हैं। फिर आइए देखिए क्या कहा गया है। यदि एक खाली मालगाड़ी स्टेशन में डिरेल होती है किंतु लाइन बाधित नहीं है एवं किसी को चोट नहीं लगी है तो कितने हूटर बजाए जाएंगे। ये ग्यारहवां सवाल आ गया जो कि मैंने नहीं पढ़ाया है, और इसमें तीन लवधि, तीन लंबी अवधि के हूटर बनाए बजाए जाएंगे। अब हूटर वाला वीडियो मैं आपको लेकर के आ जाऊंगा। इस तरह से मैं भी सीखता हूँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख करके सीखता हूँ और आपके लिए अच्छे वीडियोज़ लेकर के आता हूँ ताकि आपको मेहनत कम करना पड़े। Railway Act में किस धारा महिलाओं के आरक्षित कोच में, तो ये पूछने वाली बात है ही नहीं, सेक्शन 162। इसके बाद देखिए डीवी अगर चोरी हो जाता है डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व, तो उसका जो है मेमो कौन देगा rpf को, तो डीवी किस विभाग का है, तो मैकेनिकल विभाग का है, तो मैकेनिकल डिपार्टमेंट। ये सीधा सीधा ये पूछा जा रहा है कि डीवी किस डिपार्टमेंट से है, तो सॉरी इंजीनियर नहीं, मैकेनिकल डिपार्टमेंट जो है वो इसके बारे में देगा।
ये सवाल करंट का है, ये भी बारहवां सवाल हुआ जिसे कि मैंने कवर नहीं किया है। अंडमान निकोबार के कितने द्वीपों के नाम पर परमवीर चक्र विजेताओं के नाम रखे गए हैं? ऑब्वियसली ये मुझे भी नहीं पता है, ऑप्शन देख करके मैं बता दे रहा हूँ कि ये 21 इसका सही उत्तर है। डिटेल वीडियो इस पर मैं लेकर के आऊँगा। फिर आप देखिए विटामिन, कौन से विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी, ये हम लोग बचपन में ही पढ़े थे, मतलब टेंथ क्लास में। विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी, और विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी, एंड विटामिन डी की कमी से होता है रिकेटस, जो पैर टेढ़ा हो जाता है तो रिकेटस। तो इस vitamin C is the right answer. इसके बाद देखिए कौन सा है, निम्न में से किसकी चोरी होने पर RPUP एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया जाएगा? स्टेशन पर अमानती घर में रखी संपत्ति, अगर नहीं पता है तो स्टार लगाते हैं। रेलवे ठेकेदार की संपत्ति, ठेकेदार की संपत्ति पर 379 होता है। रेलवे कर्मचारी की संपत्ति पर भी 379 होता है, और रेलवे यात्री के इसमें भी 379 ही होता है, क्योंकि इन सब में हम जीआरपी के पास लेकर के जाते हैं। तो ये बचा एक, और बिल्कुल सही, क्योंकि स्टेशन के अमानती घर में सामान आने पर वो रेलवे प्रॉपर्टी हो जाएगी, क्योंकि वो रेल के अधिकार क्षेत्र में या रेलवे के क्या कहा जाए के अंडर एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आ गया, इस कारण से। अब देखिए निम्न में से कौन सी धारा एक पुलिस अधिकारी को किसी संज्ञेय अपराध के होने से रोकने हेतु निर्देश जारी करती है? तो ये वाला भी तेरहवां सवाल आ गया जिसे कि मैंने कवर नहीं किया है, और इसको भी हम लोग देखेंगे आगे के वीडियोज़ में। सही उत्तर दोस्तों 149 is the right answer. अब कौन सी एक सांकेतिक दुर्घटना है, इंडिकेटिव इंसिडेंट। इंडिकेटिव मतलब किसी इंडिकेशन का जो है वायलेशन करना। तो ट्रेन का पटरी पर उतरना कोई इंडिकेशन नहीं है, ट्रेन में आग लगना ये भी कोई इंडिकेशन नहीं है। खतरे के सिग्नल को पार करना, अगर सिग्नल लगा हुआ है, रेड सिग्नल है और फिर भी क्रॉस कर गए तो वो क्या होगा, वो इंडिकेटिव इंसिडेंट हो जाएगा। समपार पाठक वाला भी नहीं होगा। सही उत्तर है दोस्तों खतरे के सिग्नल पर पार करना। आगे देखिए गैर जमानती अपराध में जमानत लेने के लिए तो बेल बॉन्ड मैंने आपको चैप्टर तैंतीस CrPC में बताया है, और उसमें चार ही सेक्शन आपको पढ़ाए हैं, चार सौ छत्तीस, चार सौ सैंतीस, चार सौ अड़तीस और चार सौ उनचालीस। और ये तीसरी बार एग्ज़ाम जो मैं देख रहा हूँ उसमें ये सवाल आ रहा है इस इतने से सेक्शन से। तो गैर जमानती के लिए जमानती में छत्तीस, गैर जमानती में सैंतीस और एंटीसिपेटरी बेल के लिए अड़तीस। तो सिंपल सवाल है, चार सौ सैंतीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से कौन एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है? <clears throat> जीके का सवाल है, मैं इसको नहीं पढ़ाया हूँ, उसमें लेके चलता हूँ। तो चौदह सवाल हो गए। Solar, coal, petroleum, natural gas. तो सोलर एनर्जी जो है उसको रिन्यूएबल एनर्जी, नवीकरणीय ऊर्जा कहते हैं।
ये सवाल आपको पढ़ाया हुआ है कि निम्नलिखित में से किसे जो है वर्दी के साथ पहना जा सकता है। तो इसमें हमने सिग्नेट रिंग के बारे में बताया था कि सिग्नेट रिंग जो है वो पहना जा सकता है, बाकी चीज़ें जो है नहीं पहनी जा सकती हैं दिखाते हुए। इसके बाद देखिए, उपद्रव एवं घातक आयुध से सज्जित होकर उपद्रव करने के लिए सजाओं का उल्लेख किसमें है? राइटिंग, तो 146 में राइट को डिफाइन किया गया है, 147 में इसका पनिशमेंट है और 148 में खतरनाक हथियारों के साथ। तो एक सौ सैंतालीस अड़तालीस कहीं पर आपको दिख रहा होगा, जहाँ दिख रहा होगा वही उसका उत्तर हो जाएगा। एक अच्छे नेता के नेता का क्या गुण होना चाहिए? आत्मविश्वासी होना चाहिए, सुंदर होना चाहिए, एम्पैथी होना चाहिए और विजडम, बुद्धिमत्ता होनी चाहिए। तो क्या आपने शरद पवार को देखा है? शरद पवार को देखा होगा, तो क्या वो देखने में सुंदर है? नहीं, लेकिन एक मजे हुए नेता है। तो नेता होने के लिए सुंदर होना आवश्यक नहीं है। फीफा विश्व कप 2022 का फाइनल किन टीमों के बीच खेला गया? ये विश्व चर्चित है कि अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच खेला गया और मेसी पहली बार जो है वो जिताए हैं अर्जेंटीना को विश्व कप। फिर है what should be done in case of bomb bomb threat. Bomb का खतरा होने पर क्या करना है? दरवाजे एवं खिड़कियां खोलना है, बिल्कुल खोलना है, अगर नहीं खोलेंगे तो प्रेशर से ज़्यादा हानि होगा। संदेहास्पद वस्तु को पानी में डालना है, नहीं, ये काम नहीं करना है। इन्फॉर्मिंग बम स्क्वाड बिल्कुल सही, एंड क्षेत्र को खाली कर देना है, बिल्कुल सही। संदेहास्पद चीज़ों को जो है पानी में नहीं डालना है, क्योंकि हो सकता है कुछ ऐसी चीज़ें हो जो इसको पानी में डालने के साथ ही वो ब्लास्ट हो जाए। आगे दिया है RPUP एक्ट में दोबारा अपराध के लिए कितना न्यूनतम सजा है? तो दो साल, दोबारा के लिए दो साल। इसके बाद ये रीजनिंग के सवाल हैं। इसके बाद आइए भारतीय दंड संहिता में मानहानि की सज़ा। तो जब आप देखेंगे कि दंड भारतीय दंड संहिता में मैं जब चार सौ इकतालीस पैंतालीस ये पढ़ा लेता हूँ, उसके बाद दो ही सेक्शन ही पढ़ाता हूँ, वो है चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ। चार सौ निन्यानवे में डेफेमेशन को पढ़ा परिभाषित किया गया और पाँच सौ में उसका पनिशमेंट के बारे में बताया गया। इसके बाद देखिए निम्न में से किन्हें मंडल सुरक्षा आयुक्त द्वारा निलंबित किया जा सकता है? डीएससी द्वारा जो है निलंबित किया जा सकता है। तो शेड्यूल तीन में जो इसके बारे में बताया गया है और इसमें यह कहा गया है कि all rank up to IPF जो है उनको जो है डीएससी तक सस्पेंड किया जा सकता है। SOR is not mandatorily issue in case of, SOR जो है किसमें नहीं बनाया जाएगा? ऑप्शन ध्यान से पढ़ते हैं। ट्रेन में डकैती बनेगा, बल सदस्य द्वारा फायरिंग ठीक है, फिर attack on duty of gateman ठीक है, रन ओवर ऑफ पैसेंजर, तो ये सब में बनेगा। लेकिन रन ओवर जो होता है, यूडी केस जो हो जाता है, उसमें कोई एसओआर नहीं बनाया जाता है, ये प्रैक्टिकल चीज़ें हैं।
इसके बाद है कौन जो है आईईडी का अवयव नहीं है, प्राथमिक अवयव नहीं है। तो आईईडी के लिए प्राथमिक अवयव क्या होगा कि सबसे पहले हमको चाहिए बैटरी, ठीक है, सबसे पहले चाहिए स्विच, बैटरी और उसका डेटोनेटर और एक्सप्लोसिव, ये चार चीज़ चाहिए होते हैं। तो इसमें देखिए स्विच है, बैटरी है, एक्सप्लोसिव है, एलईडी की आवश्यकता नहीं है, एलईडी की आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार से हमने पूरे सौ क्वेश्चन को आसानी से डिस्कस किया। तो आप देख सकते हैं कि ओवरऑल पंद्रह सवाल जो हैं वो ऐसे मिले जिसे कि मैंने कवर नहीं किया है। तो आपके पास अभी भी बीस सवाल छोड़ने के चांसेज हैं। रीजनिंग के सवाल मैंने छोड़ रखे हैं, रीजनिंग सारा अंजलि मैडम ने कवर किया है, मैं देखा हूँ, और वो वीडियो आने पर आपको पता भी चल जाएगा कि रीजनिंग कितने आसान तरीके के पूछे गए थे। तो इस तरीके से दोस्तों आप आसानी से क्वेश्चन को हल करते जाते, पढ़ करके जाते तो भी आप आसानी से इन चीज़ों को कवर कर सकते थे। तो चलिए आशा करते हैं कि आपको ये पूरे वीडियो समझ में आ गई होंगे और आगे इस प्रकार की गलतियां आप नहीं करेंगे और इन गलतियों से आप सीख लेंगे। तो इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।